जल्दबाजी हो और जोरों की भूख लगी हो तो आप लोग ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा। यकीन मानिएगा बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी लगती है खाने में। तो इसके लिए हमने एक कटोरी चावल ले लिया है और कुकर में डाल दिया और एक कटोरी दाल भी उसी कटोरी से नाप कर जितनी चावल लिए थे उतनी दाल लिया है और कुकर में डाल दिया है। पानी डाल देंगे और इसको दो से तीन बारी अच्छे से साफ़ करके धुल लेंगे। सारा जो गंदा पानी होगा इसको निकाल देंगे। तो हमने दो से तीन बार इसको धुलकर साफ़ कर लिया है। उसके बाद हम एक कटोरी चावल और एक कटोरी दाल लिए थे तो इसमें हमें चार कटोरी पानी डालना है और नमक डाल देना है। तो हमने चार कटोरी पानी और नमक भी डाल दिया है। इसमें एक मीडियम साइज़ के आलू को हमने कट कर लिया था, उसको भी डाल दिया है। आधे चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा हम सरसों का तेल डाल देंगे। उससे क्या ये रेसिपी में थोड़ा सा टेस्ट और बढ़ जाएगा। तो हमने थोड़ा सा सरसों का तेल डाल दिया है। इसको भी मिक्स कर देते हैं। मिक्स करने के बाद कुकर का ढक्कन बंद कर देते हैं। तो अब हमें कुकर का ढक्कन बंद कर देना है और गैस पर चढ़ा देना है, गैस को ऑन कर देना है और दो सीटी आने तक हमें इसको पका लेना है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, हमारे यहाँ पर दो सीटी आ चुकी हैं। तो अब हम क्या करते हैं, गैस को ऑफ़ कर देते हैं, चावल को देख लेते हैं। तो आप लोग देख सकते हो बहुत ही अच्छे से खिले खिले बनकर तैयार हुए हैं। तो अभी हमें ऐसे ही नहीं करना, इसके बाद आगे भी कुछ स्टेप हैं वो भी देख लीजिएगा। तो अब हम क्या कर रहे हैं, कढ़ाई पर लिए हैं सरसों का तेल, उसमें डाले हैं आधे चम्मच से भी कम जीरा और दो कली लहसुन को बारीक कर कर डाल दिया है और थोड़ा सा अदरक को कद्दूकस करके डाल दिया है। उसके बाद डालेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज को लंबे लंबे स्लाइसेस में कट किए थे, उसको भी डाल दिए हैं और सारी चीज़ों को थोड़ा सा मतलब चला देंगे ताकि थोड़ा सा सारी चीज़ें सॉफ्ट हो जाएँ। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो ये चीज़ें थोड़ी सी सॉफ्ट हो चुकी हैं। तो अब हमने दो हरी मिर्च को बारीक कट किया था, उसको भी डाल दिए हैं, इसको भी थोड़ा सा चलाएँगे। उसके बाद हम डालेंगे इसमें दो छोटे छोटे टमाटर थे, उनको कट करके हमने डाल दिया है। और डालने के बाद इनको भी चलाएँगे ताकि ये थोड़ा सा मतलब पक जाएँ। तो जब थोड़ा सा ये सॉफ्ट हो जाएँगे उसके बाद हमें डालना है इसमें मटर। तो ये फ्रोज़न मटर है, आप चाहो तो ताज़ी मटर भी ले सकते हो। तो मेरे यहाँ फ्रोज़न मटर थे तो मैं उसी को डाल देती हूँ। उसके बाद चला दिए, मसाला डालेंगे। मसाला में एक चम्मच हमने धनिया पाउडर डाल दिया, आधे चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दिया और थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे मैगी मसाला। इससे टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो हमने सारी चीज़ें डाल दिया। डालने के बाद अच्छे से चला देंगे। सारी चीज़ें हमने चला दिया है, सारी चीज़ें पक चुकी हैं थोड़ा सा। तो अब हमने चावल जो बनाकर रखे थे, उन चावल को कढ़ाई पर डाल देते हैं। आप चाहो तो तड़के को सीधा कुकर पे डाल सकते हो या चावल को कढ़ाई पर डाल सकते हो, जैसा आपको बेटर लगे। तो मैं कढ़ाई पर ही सारे चावल पलट ली हूँ और इसको अच्छे से हम मिक्स कर देते हैं। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है।
तो हो गए मत लाना।
अब हम क्या करते हैं, जिस कटोरी से हमने पहले चार कटोरी पानी डाला था ना, उसी कटोरी से अब हम यहाँ पर डेढ़ कटोरी पानी और डालेंगे। यदि आप थोड़ा सा छिटका खाते हो मतलब खिली खिली तो आप कम डालिएगा, पर मेरे यहाँ थोड़ी सी पतली खिचड़ी खाई जाती है, इसलिए मैं थोड़ा सा पानी इसमें और डाल दी हूँ, डेढ़ कटोरी। और आप लोग देख सकते हो, पानी डालने के बाद मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसको दो से तीन मिनट पकने के लिए छोड़ दिया था। उसके बाद हरे धनिया डाल दिया है और आप लोग देख सकते हो खिचड़ी कितनी ही स्वादिष्ट और टेस्टी सी ये बनकर तैयार हुई है और बहुत ही मतलब जिस तरह की हमें चाहिए थी पतली, उसी तरह की बनी है। तो अब हम क्या करते हैं, गैस को ऑफ़ कर देते हैं यहाँ पर और खिचड़ी को सर्व कर लेते हैं। तो हम खिचड़ी को सर्व कर लेते हैं और बहुत ही अलग ढंग से ये खिचड़ी हमने बनाकर तैयार किया है। अरहर की दाल की खिचड़ी ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। मूंग की दाल की, उड़द की दाल की खिचड़ी तो सभी खाते हैं, पर एक बार अरहर की दाल की खिचड़ी बना कर ट्राई कीजिएगा, यकीन मानिए बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी बनती है। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं, बाय।